दोस्तों, इस संसार में अलग अलग समय पर एक से बढ़कर एक महान व्यक्ति होते रहे हैं और उन्हीं महान लोगों में से एक थे गौतम बुद्ध, जिन्होंने खुद सभी तरह के सुखों को त्याग करके दूसरों को सही मार्ग दिखाया। और अगर यह कहे कि अपने महान विचारों के दम पर उन्होंने दुनिया में कई सारे अच्छे परिवर्तन लाए तो यह भी कोई गलत न होगा। गौतम बुद्ध ने हमेशा ही सत्य और अहिंसा को अपने जीवन का मुख्य आधार माना और उन्होंने दूसरों को भी इसी रास्ते पर ही चलने के लिए प्रेरित किया। वैसे यूं तो गौतम बुद्ध है के राज परिवार में जन्मे थे और उनके जीवन में कभी भी किसी तरह की कमी नहीं थी, क्योंकि वह जो भी चाहे वो तुरंत ही उनको मिल जाता था। लेकिन इसके बावजूद उन्होंने दिव्य ज्ञान की खोज में इन सभी सामाजिक सुखों को त्याग दिया और फिर अपने महान विचारों को बांटते हुए उन्होंने भगवान का दर्जा प्राप्त किया। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानते हैं महात्मा बुद्ध की पूरी कहानी। तो दोस्तों, इस कहानी की शुरुआत होती है करीब पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व से, जब कपिल वस्तु के पास लुम्बिनी नेपाल में गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था। उनके बचपन का नाम सिद्धार्थ गौतम है और वो राजा शुद्धोधन और महारानी महामाया देवी के घर में पैदा हुए थे। दरअसल समय की परंपरा थी कि जब भी बच्चों का जन्म करीब होता था तब महिला अपने मायके आ जाती थी, लेकिन जब महारानी अपने मायके कपिल वस्तु आ ही रही थी तभी रास्ते में ही गौतम बुद्ध के जन्म का समय आ गया और इसीलिए लुम्बिनी नेपाल में एक पेड़ के नीचे ही गौतम बुद्ध पैदा हो गए। हालांकि जन्म के सात दिन बाद उनकी मां की मृत्यु हो गई थी, लेकिन जब बुद्ध जी को राजा के पास लेकर जाया गया तब वहां पर सभी रीत रिवाजों के साथ बच्चे का नाम सिद्धार्थ रखा गया और इनके नामकरण के दौरान कई नामी साधु संत आए थे, जिनमें से ज्यादातर लोगों ने सिद्धार्थ के बारे में भविष्यवाणी की कि यह महान राजा बनेंगे या फिर एक महान साधु। और फिर मां की मृत्यु के बाद से सिद्धार्थ का पालन पोषण उनकी मौसी महाप्रजापति गौतम ने की।
और दोस्तों, सिद्धार्थ के पिता उनको बचपन से ही एक महान राजा बनाना चाहते थे और इसीलिए उन्होंने सिद्धार्थ को धार्मिक ज्ञान से बचपन में दूर ही रखा। लेकिन सिद्धार्थ बचपन से ही काफी दयालु थे और वह किसी को भी दुख नहीं पहुंचाना चाहते थे, यहाँ तक कि वह खेलते समय जानबूझकर खुद ही हार जाया करते थे। और दोस्तों, जब उनके चचेरे भाई देवदत्त ने एक हंस को अपने बाण से घायल किया था, तब वो हंस की रक्षा भी सिद्धार्थ नहीं की थी। और शायद यह कहानी आप लोगों में से ज्यादातर लोगों ने तो जरूर ही सुनी होगी। और यही सभी बातें ही तो थी जो कि सिद्धार्थ को बाकी लोगों से अलग बनाती थी। हालांकि जब सिद्धार्थ 16 साल के थे, तब उनकी शादी राजकुमारी यशोदा से कर दी गई। और फिर इसी समय से ही वह लगातार कई सारे धार्मिक सवालों के जवाब ढूंढने लगे। और फिर अपने युवावस्था में जब वह बाहर निकालकर जनता के बीच गए, तब अपनी इस यात्रा में उन्होंने बीमारी, बुढ़ापा और सांसारिक दुखों की तरह बहुत सारी ऐसी बातें जानी जिसके बारे में उन्हें पहले कभी भी पता नहीं था। और फिर अपने पिता के विरुद्ध उन्होंने एक रात महल छोड़ने का फैसला ले लिया। और फिर बाहर आकर उन्होंने निश्चय किया कि वह दिव्य ज्ञान की प्राप्ति करेंगे। और दोस्तों, यही से शुरू हो गई सिद्धार्थ गौतम के गौतम बुद्ध बनने की यात्रा। वह महल से निकलकर सबसे पहले अनोमिया नदी के तट पर पहुंचे, जहां उन्होंने अपने पहले बाल कटाए और फिर साधु के कपड़ों में आ गए। और फिर उसके बाद वह राजा गांव पहुंचे, जहां पर मांगने लगे। हालांकि भिक्षा मांगने के दौरान ही मगध के राजा बिंबिसार के लोगों ने सिद्धार्थ को पहचान लिया। और फिर राजा के दरबार में जब उन्हें लाया गया, तब बिंबिसार ने सिद्धार्थ को रहने के लिए अपने राज्य का कुछ हिस्सा देने की बात कही। हालांकि गौतम बुद्ध सामाजिक लालच में कहाँ आने वाले थे।
उन्होंने ऐसी सहायता न लेने की बात कह दी। और फिर वहां से निकालने के बाद गौतम बुद्ध जाने माने योग और मेडिटेशन के दो टीचर से शिक्षा प्राप्त की। और फिर काफी सालों तक कठोर तपस्या करने के बाद उन्होंने सही तरीके से ध्यान लगाना शुरू कर दिया। और फिर बुद्ध गया पहुंचकर एक पीपल के पेड़ के नीचे बैठ लगातार उनचास जब उन्होंने ध्यान लगाया तब उन्हें देव विज्ञान की प्राप्ति हुई। और ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि कुछ नंबर समय गौतम बुद्ध की उम्र 35 साल थी। और फिर उसके बाद से ही 80 साल की उम्र तक वो प्रचार प्रसार करने में लगे रहे। और इस दौरान उन्होंने अपने बहुत सारे फॉलोवर्स भी बनाए जो कि उनके दिखाए गए मार्ग पर चलते रहे। और दोस्तों, आज का समय भी अगर देखा जाए तो गौतम बुद्ध के फॉलोवर्स की संख्या करोड़ों में है, जिसमें कोरिया, चीन, जापान, भारत और नेपाल जैसे देशों के बहुत सारे लोग आपको देखने को मिल जाएंगे। और दोस्तों, आज भी गौतम बुद्ध के द्वारा दी गई शिक्षा लोगों को मोटिवेट करती है। उम्मीद करते हैं कि राजकुमार सिद्धार्थ से भगवान बुद्ध बनने तक की यह कहानी आपको जरूर ही पसंद आई होगी। इस कहानी को ध्यान से सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।